Very welcome to everyone for 50% faster preparation at ixamBee. वो 70 घंटे देखिए चक दे इंडिया, वैसे ही स्टेज है अभी ये 30 दिन, ये 30 दिन सच में बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लाइफ के। It can make और ब्रेक। एग्जाम से जस्ट पहले आप क्या करते हो वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, और अभी जो आपने पूरी तैयारी कर रखी है उसको आप किस तरीके से यूटिलाइज करते हो आखिरी के 30 दिनों में, इस वीडियो में हम बात करेंगे वो phase 1 and focus is only on phase 1 preparation. देखो दोस्तों, मैंने बार-बार ये बात बोली हुई है, फेज 1 निकल गया ना, फेज 2 की तैयारी 21 दिन में तो बहुत कुछ हो सकता है। मेरी खुद की 10 दिन की थी, चक्षु सर के सुन लेंगे, उनकी भी कुछ ऐसा ही थी, क्योंकि वहां पर एक अलग अप्रोच चाहिए, लेकिन phase 1 is very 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 competitive. Quickly बात करते हैं, 30 दिन में आपकी strategy क्या रहेगी। Best return on investment, actually return on time invested, ROTI approach की बात करेंगे हम। अगर आपको पता नहीं है और आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो प्लीज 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 भर लीजिए, क्योंकि अभी भी आपके पास टाइम है। जी हाँ, अभी भी आपके पास टाइम है। आपको मालूम होगा शायद 16 जून कर दी है date because of the Manipur situation. कोई इसमें ज़्यादा हंगामे की जरूरत नहीं है, कुछ कुछ लोग कुछ भी बोले जा रहे हैं, मैं उस पर डिस्कशन नहीं करना चाहता। Just trust what RBI says. और इंपॉर्टेंट डेट आपको ध्यान नहीं है तो ध्यान रखिए, वैसे आप सीरियस तो होंगे तो याद ही होगा, 9 जुलाई आपका एग्जाम है फेज 1 को, और 30 जुलाई आपका फेज 2 को। डीईपीआर अगर आप लकी हैं, आपके पास डीईपीआर की भी अपॉर्चुनिटी है, तो फिर से आपको 16 जुलाई को डीईपीआर का एग्जाम है फेज 1 आपका, और इसका जो फेज 2 होगा वो सितंबर में है, और डीएसआईएम का सितंबर सॉरी अगस्त 19 को है। तो यहाँ पर आपके पास टाइम ज़्यादा है, आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो दोनों में अप्लाई कर लीजिए। आपने कर लिया होगा क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर 222 है, 38 डीईपीआर में है और डीएसआईएम में भी 31 वैकेंसीज हैं। अपॉर्चुनिटी तो बहुत है। अगर आपको, अगर आपको देश के सेंट्रल बैंक में काम करना है तो भाई क्या सोच रहे हो, हजारों में थोड़ी ना वैकेंसी होंगी, आपको लाखों में एक निकल के आना है ना, तभी तो आपको देश के सेंट्रल बैंक में काम करने का मौका मिलेगा। 21 से 30 साल तक ये इसकी रिक्वायरमेंट होती है, आपको पता है। ये डेट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ कितनी होनी चाहिए। हम बात करते हैं फेज 1 में क्या होता है, जब रिजल्ट आएगा उस दिन की सोचना।
120 में भी सिलेक्शन नहीं होता है कई बार, और यहाँ पे 64 मार्क्स में भी हो जाता है। ध्यान से समझो इस बात को। There is no number which can guarantee you that you are crossing phase 1. There is no such number. अभी ट्रेंड देख लीजिए, ध्यान से समझ लीजिए इसको। एक एक बात को यहाँ पे समझना है कि डिपेंडिंग ऑन द एग्जाम, देखिए ये कैसा है, ये एक रेस है, सिलेक्टेड लोगों को आगे आना है। संता बंता वाली कहानी सुन रखी है ना, नहीं सुनिए तो लो दूसरे वीडियो में सुन लेना, अभी रिपीट नहीं कर रहा मैं for the interest of time, क्योंकि आपके लिए 30 दिन इंपॉर्टेंट है सीरियस प्रिपरेशन करने के लिए। तो आपको 64 में यहाँ हो सकता है और 120 में नहीं हो सकता है। आप बोल ही नहीं सकते कि मेरा कहाँ पर सिलेक्शन होगा, क्योंकि it also depend on how much other perform. आप डिटेल में जाइए, थोड़ा सेक्शन वाइज देखिए इसको, क्योंकि यहाँ पर सेक्शनल कट ऑफ है और सेक्शनल वाइज टाइम है। हर सेक्शन में General Awareness सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं तो आपको दिख रहा होगा कि ये 15% कट ऑफ रही है लास्ट ईयर, ठीक है। सेक्शन वाइज बात करूंगा मैं डिटेल में। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये 25% है सेक्शन वाइज कट ऑफ भी, लेकिन सेक्शन वाइज कट ऑफ से ओवरऑल कट ऑफ नहीं निकलती है। ये बात से खुश नहीं हो जाना है कि जीए में मैं 20 मार्क्स लाऊंगा। मैंने तो आपको बोला है आपको टारगेट करने चाहिए जीए में 60 मार्क्स, 50 तो लाने ही है, ये सोचना है। बहुत लकी होंगे जो लोग जीए में 40-45 मार्क्स से लाएंगे जब 122 जाएगा स्कोर। हाँ, अगर कट ऑफ 65 होने वाले तो उस बार आपके जीए में 30 से भी काम हो जाएगा, बट उसके भरोसे मत रहिए क्योंकि जीए इज वेरी स्कोरिंग। डिटेल में वो वीडियो देख सकते हैं। तो ये आप देखिए सेक्शन वाइज भी हर बार वेरी करता है, ओवरऑल भी वेरी करता है। एक एक सेक्शन पे बात कर रहे हैं। अगर क्वांट ईयर वाइज पूरे 2014 के बाद से हमने आपको कट ऑफ दिखाया है कि ये अलग-अलग ईयर में इतना कट ऑफ है, 40%, 25% ऐसे करके। इस साल में हर सेक्शन में अलग-अलग हुआ था, तो 40% से 15% तक का सेक्शनल कट ऑफ रहा है। अब क्वांट में 40%, कुछ लोग ये सोच के खुश हो रहे थे कि क्वांट में तो मैंने 5 क्वेश्चन कर लिए, मेरा काम हो गया ना। डिफिकल्ट है अगर लेवल जैसा पिछली बार था, पाँच क्वेश्चन से सही हुए तो काम हो सकता था, बट हर बार ऐसा नहीं होगा, बिकॉज अगर एग्जाम आया इजी, एग्जाम हो सकता है इजी टू मॉडरेट, और वो आपको एग्जाम देते हुए पता लग सकता है अगर आप उतनी प्रैक्टिस करते हैं तो। मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है, बहुत बार मालूम पड़ जाता है कि हाँ टफ लेवल क्वेश्चन है, बट उतनी प्रैक्टिस चाहिए। तो आप लेकिन उस झंझट में मत पड़ो, आप उतनी तैयारी करो कि मुझे अपना बेस्ट देना है। आप अपना बेस्ट दोगे तो होगा सिलेक्शन। ये है आपके क्वांट के मेजर मेजर टॉपिक्स। एक को नहीं पढ़ रहा हूँ फिर, क्योंकि आपको पता है most of you are practicing seriously. जिसको नहीं है वो पॉज कर ले इसको, एक को समझ ले, एक एक टॉपिक को, सिलेबस में क्या क्या चीज़ें मेजर हैं। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे करना क्या है आपको क्वांट में। क्वांट में अगर आप देखेंगे तो डीआई डेटा इंटरप्रिटेशन, उसके क्वेश्चंस नॉर्मली ज़्यादा रहते हैं। देखिए पिछले तीन साल का ट्रेंड देखा है यहाँ पे हमने। सीरीज के भी आते हैं पाँच दो तीन चार क्वेश्चन। अप्रोक्सीमेशन नॉर्मली नहीं आता है, यहाँ आया था, नॉर्मली नहीं आता है, तो बहुत मेहनत मत कीजिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन पिछले दो सालों में आया है, बट मैं बोलूँगा अगर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन मुश्किल लगती है छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा टफ बना देता है। इजी लगती है तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये आंसर बहुत जल्दी निकल आता है। क्वांटिटी कंपैरिजन कंपेरेटिवली इजी आने लग गया है अभी काफ़ी, और अरिथमेटिक के क्वेश्चन भी हर बार दस से बारह आते ही आते हैं, और मेरे हिसाब से अरिथमेटिक इजी है। देखिए अपना अपना कंफर्टेबल है। I am a non maths student, मैं इंजीनियर नहीं हूँ और मैंने टेंथ के बाद मैथ्स भी नहीं पढ़ी थी। बट आपको मैं एक बात और बोलूँ, मेरा क्वांट अच्छा है। I have a, I, if I have to see my phase one, so where I am going to score most? GA of course, because it is the highest in terms of the percentage, but quant also I will score very high because मुझे quant अच्छा लगता है और मेरा quant अच्छा है because of the arithmetic part, arithmetic और DI, समझ रहे हो आप, वो जो percentage ratio, proportion, time, speed, उसकी जो अंडरस्टैंडिंग इतनी बिल्ड कर ली, आराम से हो जाता है वो। बट आपको उसके लिए समझना पड़ेगा, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग करना है और प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पर आपको किसी भी ऐसी चीज़ के भरोसे नहीं बैठना है कि आसानी से हो जाएगा। तो क्या अप्रोच होनी चाहिए क्वांट के लिए आपकी, आप डेली प्रैक्टिस करो। देखो कितने भी फॉर्मूले याद कर लो, कुछ नहीं होने वाला है। शॉर्टकट्स तो करना भी मत, ऐसा बार बार बोलता हूँ, no shortcut in life. Success का कोई शॉर्टकट नहीं है। हाँ, सक्सेस की strategy है। There is a difference between shortcut and strategy. अब ये आप साथ में रहोगे तो समझते जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे हाई लेवल डीआई भी करो, डीआई का आते हैं हर बार, और डेली प्रैक्टिस करो दस से पंद्रह हाई लेवल अरिथमेटिक क्वेश्चन, क्योंकि ये दोनों टॉपिक सबसे ज्यादा है। In arithmetic make some chapter super strong such as percentage, profit loss, age, ratio, partnership, average, time and work. एक बात बताऊं आपको, मुझे सारे एक से लगते हैं।
क्योंकि एक बार आप करने लगो ना, आपको लगता है परसेंटेज और, और रेशियन प्रोपोर्शन और एवरेजेस, मतलब मैंने अगर लिखा वन बाई टू और उसको मैंने लिख दिया फिफ्टी परसेंट, है ना, उसको मैंने कहीं पर रेशियो में लिखना है तो ये रेशियो से कोई वन इस टू वन का रेशियो हो गया फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, तो मुझे तो सारे एक से लगते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है इससे। Revising your notes, doubt, formula on every Sunday. आप क्या कर सकते हो, जो आपके सिंपल सिंपल फॉर्मूला है, बहुत हाई लेवल शॉर्टकट फॉर्मूला नीचे कल मैंने एक बड़ा अच्छा सिंपल क्वेश्चन आपको करके दिखाया, बहुत मुश्किल लग रहा था देखने में कि P R T by hundred जो होता है फॉर्मूला निकालने का, इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट निकालने का, ऐसे सिंपल फॉर्मूला को नहीं भूलना है। नोट्स का मतलब क्या है कि जैसे जनरल अवेयरनेस के नोट्स तो आएंगे पीछे, लेकिन क्वांट में आप बना सकते हो इंपॉर्टेंट टफ लेवल क्वेश्चंस, उसके नोट्स अलग से कॉपी करके रख लिया, इसको मैं देख लूंगा, उसको आप संडे को रिवाइज कीजिए। क्वांट में मेजर टारगेट रखना है कि मेरा क्वांट क्लियर हो जाए। बहुत ज़्यादा स्कोरिंग हर आदमी के लिए नहीं हो सकता है, आपके लिए है तो वेरी हैप्पी। Reasoning की बात करें तो सेम अगर आप देखेंगे तो फोर्टी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट और लास्ट ईयर फिफ्टीन परसेंट ही कट ऑफ था, क्योंकि last year overall paper difficult रहा है तो कट ऑफ नीचे आ गई। आपको क्या करना है, फोर्टी के लिए तैयार रहना है कि इजी हुआ तो you have to give your best, you can't take your chances, right. तो यहाँ पे Reasoning के लिए ये important topics हैं, लगभग सारे एग्जाम में ये टॉपिक आते हैं, कोई नया टॉपिक नहीं है, कोई नया टॉपिक नहीं है, लेकिन आपको नहीं पता है तो आप पॉज करके इसको एक एक को पढ़िए। हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पे जो आप देखेंगे weightage of puzzle, sitting arrangement, analytical reasoning, इनका काफ़ी ज़्यादा है पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट का, फिर एनालिटिकल Reasoning, फिर कॉन्सेप्चुअल टॉपिक, इनका यहाँ पे वेटेज ज़्यादा है। तो आपको चाहें या ना चाहें आपको सिटिंग अरेंजमेंट, पजल्स करने ही करने हैं। आपके फेवरेट नहीं होंगे, मेरे भी नहीं है, बट मेरे टाइम में लकीली कम आते थे एग्जाम में, आपके टाइम में ज़्यादा आते हैं। लग, देखो पसंद तो मुझे सैलोजिज्म भी नहीं था, पहले पहले मैं सोचता था क्या ही होता है ये, all birds are cat, some cats are dog, ये क्या है, और वेन डायग्राम करता था। बाद में मैंने देखा ए ई आई ओ मेथड अच्छा है तो I learn it. भाई एग्जाम निकालना है, पसंद है या नहीं पसंद है, पसंद नौकरी है ना मुझे, मुझे rbi की नौकरी पसंद है, तो उस तक पाने के लिए ये जो नापसंद चीज भी है ना, ये भी करनी है, ठीक है। तो आपको देखना है, you have to develop this master expertise, you cross this hurdle. ये एक हर्डल है, रेस तो कुछ और है, रेस तो आगे कुछ और है जिंदगी की, बट आपको ये हर्डल क्रॉस करना ही पड़ेगा। तो Reasoning के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे Reasoning important है ही, क्योंकि इसमें आपको स्कोर अच्छे से कर सकते हैं। और अच्छी बात पता है क्या है Reasoning में, एग्जाम हॉल में सरप्राइज नहीं है बहुत ज़्यादा, जो जीए में हो सकता है आपको। English वीक भी है तभी भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो प्रैक्टिस करो छः सात set high level puzzles and sitting arrangement सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। आपको हाई लेवल एग्जाम से मिलने वाले जैसे क्वेश्चन चाहिए, फिर बाद में ना बनाना आ जाता है उसको कि कैसे वो डायग्राम बनाना है, कहाँ किसको बैठाना है, कहाँ ऑप्शन छोड़ने हैं, राइट। और यहाँ पर आप कोई भी चैप्टर को छोड़ नहीं सकते, नहीं, आपको हर कॉन्सेप्ट को जानना चाहिए, क्योंकि कई बार इजी क्वेश्चन आते हैं, coding, decoding, inequality, syllogism, input output, blood relation, analytical reasoning, और ये कंपेरेटिवली कम मुश्किल होते हैं पजल या सिटिंग अरेंजमेंट से। इनकी आप प्रैक्टिस करो। और क्या चीज़ होती है, अगर पजल को आपने गलत सॉल्व कर लिया या सिटिंग अरेंजमेंट को गलत सॉल्व कर लिया तो आपके पाँच के पाँच क्वेश्चन, उसके बीच में पाँच क्वेश्चन होंगे ना, कई बार छः भी हो सकते हैं, कई बार चार भी हो सकते हैं, चारों या पाँचों गलत हो जाएँगे। लेकिन ये वन टू क्वेश्चंस का सेट होगा तो वहाँ पे एटलीस्ट एक क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन को अफेक्ट नहीं करेगा। Practice all moderate and difficult level questions in chapter test, section test, RBI mock, IBPS PO। जैसे आप देख रहे होंगे अब ixamBee पर आ गए आप, यहाँ पे भी आपको मॉक टेस्ट अर्न करने पड़ते हैं ना, आप जितना करते हो उतने मिल जाते हैं। तो आपको लग रहा है मेरे rbi के सारे एग्जॉस्ट हो गए, हमने जो आपको प्रैक्टिस टेस्ट दिए हैं, तो ये यही चैप्टर हैं, आप चले जाओ पीओ वाले में, एसबीआई पीओ में चले जाओ, आईबीपीएस में चले जाओ, आरआरबी पीओ में चले जाओ, क्वेश्चन वही है, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। जब आप बीस पच्चीस मॉक टेस्ट कर चुके होगे ना, तो पहला वाला भूल गए होगे, फिर से दोबारा करो। मेरे टाइम में मेरे पास एक प्रैक्टिस सेट की बुक होती थी, उसमें पता है कितने क्वेश्चन, कितने प्रैक्टिस सेट थे? फिफ्टी, फाइव जीरो। आज आपको पाँच सौ कम लगते हैं, हम फ्री दे रहे हैं ना, वो केवल पचास ही थे। और उस बुक को <laughs> मैंने कितनी बार किया होगा मुझे याद भी नहीं है। जीए तो फिर पुरानी हो गई, भूल गए उसको। बाकी वाले को मतलब I use to practice with pencil. Pencil क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चन करते हुए तो हम, अ, बुक में ऐसे मार्क कर देते थे, हमारे टाइम में एग्जाम ओ एम आर शीट में होता था, तो वो पेपर में फिर टिक लग जाता है, फिर उसको मैं करने के बाद फिर इरेजर से पूरा क्लीन कर दूँगा, फिर वो आते आते उस तक दो महीना लग जाएगा या कई बार डेढ़ महीना लग जाएगा, क्योंकि पचास टेस्ट करने के बाद फिर से नंबर टेस्ट नंबर वन का आएगा। तब तक भूल गया था Reasoning में क्या था, क्वांट में क्या था, याद थोड़ा रहता है, English में भी याद नहीं रहता है। ऐसे जब बार बार प्रैक्टिस करते हैं ना, तब जाके इधर वो आंसर दिखने लगता है।
दिखने लगता है, मतलब यू कैन सी ये सिटिंग अरेंजमेंट ऐसा होगा, ये रेशियो प्रोपोर्शन परसेंटेज जो मैं बोल रहा हूँ ये ऐसा है, ये नजर आने लगता है। वो आई डेवलप होती है, वो ब्रेन की एबिलिटी डेवलप होती है। English लास्ट ट्रेंड अगर आप देखेंगे वैसे ही है forty percent to fifteen percent, सभी में यही है परसेंटेज, लेकिन आपको देखना है कि आप कहाँ ज़्यादा अच्छा स्कोर कर पाते हो। English आपकी स्ट्रेंथ है तो बहुत स्कोरिंग है ये, क्योंकि इसमें क्या दिक्कत है, आप सारे क्वेश्चन पढ़ पाओगे और एग्जाम हॉल में सरप्राइज नहीं मिलने वाला है, जैसे मैंने बोला Reasoning में नहीं मिलने वाला है। लेकिन कुछ लोगों की English कमज़ोर है तो वो यहाँ पर देखें कि वो कितना अटेम्प्ट कर पाते हैं। और ये सारे टॉपिक फिर से वही हैं जो नॉर्मली किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में होते हैं, आप पॉज करके देख लीजिए एक टॉपिक पे। हम बात कर रहे हैं important one, reading comprehension, error reduction, cloze test, rearrangement, matching the column मिला है कई बार, जीरो जीरो मिले हैं कई बार, और ये सब भी आ सकते हैं, कुछ मिसलिनियस आते हैं। तो इम्पोर्टेंट जो आरसी सबसे इजी, आंसर पैसेज में लिखें, इससे आसान क्या होगा बताओ। लेकिन आपको अंग्रेजी पढ़ना तो आना चाहिए। अब यहाँ पर एक अप्रोच यूज करनी पड़ती है, मैंने पहले भी बोला है बहुत बार। देखिए जो थ्योरी है ना वो रहेगी वही, लेकिन मैं आपको बार-बार बोलता रहूँगा जिससे कि आप उसको लर्न कर पाएँ और प्रैक्टिस कर पाएँ। यहाँ होता है फर्स्ट टाइम राइट की थ्योरी। आरसी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आप ये मत सोचो कि मैं पांच बार पैसेज को रिवाइज करूंगा फिर तो टाइम ना बचेगा। पहली बार थोड़ा सा कुछ सेकंड ज़्यादा लगेंगे। टोटल पैसेज को पढ़ने में अगर आपको चार मिनट लग रहा है तो शायद साढ़े चार मिनट लग जाएगा, बट फर्स्ट टाइम में आपको समझ लेना है कि पैसेज में हुआ क्या। दोबारा आप पढ़ोगे क्या, डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चन वहां पे आप देख लोगे, कंफर्म कर लोगे कि हाँ भाई पैसेज में यही लिखा है, उतना टाइम मिलेगा आपको। लेकिन पूरा पैसेज दोबारा पढ़ने का टाइम तो नहीं मिलने वाला है, फिर तो स्कोर नहीं आएगा। सबसे आसान है RC, go through the basic concept. Reasoning में आपके जो ग्रामर है वो तो स्ट्रांग होनी चाहिए, और डेली आप तीस से पैंतालीस मिनट की आप प्रैक्टिस कीजिए, एमसीक्यूज पे प्रैक्टिस कीजिए, ग्रामर, वोकेबलरी, रीडिंग पार्ट जितना हो सकता है उतना कीजिए। और ग्रामर में बेसिक बेसिक चीज़ें अगर आप क्वेश्चंस करते चले जाएंगे, आई वुड सजेस्ट, बिकॉज अब आप दोबारा तीस दिन के अंदर आपको क्वांट, English, Reasoning सब करना है, तो शायद आपको ग्रामर बुक जैसे मेरी फेवरेट होगी रेन एंड मार्टिन, उसमें तो पूरी पढ़ने का आप टाइम नहीं मिलेगा। या तो आप जो आपको वीक सेक्शन है, सपोज आपको टेंसेस वीक रखते हैं, उतना कर लीजिए, नहीं तो आप क्वेश्चंस कीजिए, ये जो बोल रहा हूँ मैं तीस पैंतालीस मिनट क्वेश्चन कीजिए। जो चैप्टर वीक लग रहा है वहां पे आप ग्रामर की बुक में जाके कर लीजिए रिवाइज, और यहाँ पे एक सेक्शनल टेस्ट डेली ये भी करो आप।
लास्ट में General Awareness की बात कर रहा हूँ क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ अगर अच्छा स्कोर हो गया, बाकी जगह सेक्शनल कट ऑफ थोड़ा थोड़ा आगे निकल गए, तो Phase 1 क्लियर होने के पूरे चांसेस हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने लिखी हैं, लेकिन पढ़नी होंगी बहुत मुश्किल, क्योंकि मैं अगर बोलूँ तो मैं कई बार ये यूज़ करता हूँ कि General Awareness का सिलेबस है सिंबल, यस इनफाइनाइट, तो उसमें फोकस रखना है। गवर्नमेंट स्कीम इंपॉर्टेंट है, बट ये आपको Phase 2 के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। RBI सर्कुलर, पीआईबी पूरा जाने का नहीं है, हम समरी बता रहे हैं आपको कहाँ मिलेगा। अभी रुकिए, union budget, current affairs, financial awareness, economic awareness, Kurukshetra Yojana, static GK, books, author, capitals, currencies, RBI currency management करता है ना, इंपॉर्टेंट है, डैम्स, नेशनल पार्क, एक एक क्वेश्चन आ ही जाएगा, wild life sanctuary, temples, new appointment in ministries, bank, tagline, headquarter, इन सब पे क्वेश्चन आते हैं। और आपका एकमात्र सोर्स इस समय होना चाहिए बीपीडिया। बीपीडिया के आपके पास वीकली समरी और मंथली समरी, अब तो शायद मंथली समरी का ही टाइम रह गया है आपके पास, मंथली समरी कीजिए, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। Last 4 month is most important. आपके पास टाइम है तो 6 मंथ तक जरूर जाइए, क्योंकि 6 मंथ इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन लास्ट 4 मंथ से ज़्यादा आएंगे, बट 6 महीना जरूर जाइए। और ज़्यादा टाइम है, मेजर मेजर चीज़ें लास्ट 1 ईयर तक की भी इंपॉर्टेंट होती हैं, but it depends on how much time you have, और पहले आपने कितना उसको पढ़ लिया, कितना रिवाइज करना है। स्टैटिक जो आपको बोला 10-12 क्वेश्चन आ जाएंगे, wild life sanctuaries, currencies, capital, ये सब आ सकते हैं। बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चन आते हैं, मैं बहुत बार बताते जा रहा हूँ आपको। मैंने एक 300 important question for RBI series चला रखी है, क्वेश्चंस वहाँ पे देखिए, 3-4 क्वेश्चन आएंगे जो बजट, इकोनॉमिक सर्वे वगैरह से होंगे, और ये Phase 2 में आपको काम आएंगे। यहाँ पे आपको स्टडी एंड रिवीजन करना है, only study will not do, revision करना है। और यहाँ पे आपको चीट शीट्स बनानी पड़ेंगी। आपको पता नहीं चीट शीट क्या है, यानी एग्जाम में कुछ चीटिंग वीटिंग नहीं करनी है। Cheat sheets are basically notes, but notes होते हैं एक आप बढ़िया तरीके से पूरा लिख विख के बना रहे हो, पूरा फॉर्मल तरीके से। यहाँ पे यार जस्ट पॉइंटर लिखे हैं, जस्ट पॉइंटर। देखो एक सैंपल कहीं मुझे मिला इंटरनेट पे, और बड़े कलरफुल तरीके से लिखे हैं, इतने इतने सुंदर बनाए हैं। आप इतने सुंदर नहीं बना पाओगे कोई बात नहीं, बट कई बार आप बोल्ड लिखो, कई बार आप इटैलिक लिखो, मतलब इटैलिक लिखने में थोड़ा सा मेहनत लगती है, बट ऑल कैप्स तो लिख सकते हैं। अंडरलाइन करो, अलग अलग 2-3 कलर की पेन लिख सकते हैं, बस उतना ही लिखो। सपोज किसी कंट्री का कोई विजिटर हमारे देश में आया, उसका नाम लिख दो, जब अगली बार उसका नाम पढ़ रहे होगा ये कौन है, आपको याद नहीं आ रहा है ना, तो गूगल कर लो। इस तरीके की चीट शीट्स बनानी चाहिए आपको, और मॉक टेस्ट जो होने चाहिए वो जो एग्जाम लेवल के क्वेश्चन हैं वो करने चाहिए, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस करते हो ना, एमसीक्यू करते हो, देन यू रियलाइज कि मैंने ये जो पढ़ा था मुझे याद भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ पे आपको हर चीज़ रिमेंबर नहीं करनी है, क्या करनी है आपको, रिमेंबर नहीं करनी पड़ती, क्या करना पड़ता है फिर, रिमेंबर नहीं करना है तो रिकॉल करना है। तो आपने जितना पढ़ा होगा चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप रिकॉल कर लोगे। आपको थोड़ी ना किसी के नाम की स्पेलिंग याद करनी है, कोई रशियन आ रहा है, कोई टर्किश आ रहा है, कोई फिलिस्तीनी आ रहा है हमारे देश में, या हमारे लोग वहां जा रहे हैं, name of the places etcetera, you don't need to remember their spellings etcetera, just you have to recall कि हाँ ये मैंने पढ़ा था, और आप उसको क्लिक कर लो। तो यहाँ पे अब मैं अगर समराइज करूँ कि किस तरीके से आपको ixamBee हेल्प कर रहा है, शॉर्ट वीडियोज हैं, आपको कॉन्सेप्ट चेक क्वेश्चन दिए गए हैं, क्रिस्प स्टडी नोट है, सारे सारे टॉपिक्स की हम जो बात कर रहे थे अभी तक, आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे है इस समय ये प्रैक्टिस टेस्ट के क्वेश्चंस का खजाना, क्योंकि अब हम एग्जाम के बहुत पास आ गए हैं। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना पता लगेगा कहाँ मैं कितनी गहराई में हूँ। तो आप चैप्टर टेस्ट जो आपको अपने लेवल वाले कीजिए, easy moderate difficult, section test कीजिए अपने लेवल पे, और फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी कीजिए। सारे आठ साल के जो Previous year question हैं हमारे पास 2015 ऑनवर्ड्स, इनको तो दो दो बार तीन तीन बार कर लीजिए, बिकॉज उससे आपके ना इधर दिमाग में पैटर्न बन जाएगा, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ तो आ भी जाएंगे उसमें से, बट फेज वन में, हाँ फेज वन में क्यू आर ई में ज़्यादा आ जाएंगे उसमें से, क्योंकि क्यू आर ई तो आपको बताया, ये तो, ये तो ऐसा नहीं है कि हर साल चेंज होने वाला है। जीए में क्वेश्चन तो चेंज हो जाएगा, बट आपको मालूम पड़ेगा हाँ ये बार बार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछ देते हैं, करेंसी पूछ देते हैं, कैपिटल पूछ देते हैं, विजिटर पूछ देते हैं, इनको ये अवार्ड के क्वेश्चन आ जाते हैं, वो आपको पैटर्न समझ में आ जाएगा। और ixamBee पे आप सुनते रहिए, क्योंकि जिन लोगों को आप सुनते हैं, जिन लोगों के साथ आप टाइम स्पेंड करते हैं, उनसे आपका विनिंग माइंडसेट बनता है, winning strategy बनती है। 30 दिन इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आप कहाँ वो बिताते हैं वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको इस तरीके के जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं ना, आपको हर चैप्टर में जाके वो करने हैं। यहाँ पे हाई लेवल लिखा है, हाई लेवल, हाई लेवल और हाई लेवल। बेसिक अगर हो गए तो आपका फोकस इस तरीके के क्वेश्चंस में होना है। कुछ भी आपको डाउट है तो आप वीडियो के नीचे भी पूछ सकते हैं, आपको मालूम है ये चीज़, आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। ये देखिए सिंप्लीफिकेशन हाई लेवल, और हम चाहेंगे आपका नाम भी आ जाए इधर, आप भी चाहेंगे आपकी भी फोटो आ जाए, बिल्कुल आएगी, सक्सेस स्टोरीज भी करेंगे, बट अभी मेहनत करनी है, राइट। अभी मेहनत करनी है, चाहे वो क्वांट हो, चाहे Reasoning हो, चाहे English हो। मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और ixamBee आपको वो फ्री में दे रहा है। कोर्स आपने नहीं भी लिया है हमारा, फिर भी ixamBee आपको RBI Grade B बनने में हेल्प करने वाला है। लेकिन स्टडी तो सेल्फ करनी पड़ेगी दोस्तों। मॉक टेस्ट फ्री मिल रहे हैं लेकिन टाइम आपका है, एनालाइज करना है, बहुत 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 डीप में एनालाइज करना है, क्या आपकी स्ट्रेंथ है, क्या आपकी वीकनेस है। Believe in yourself, success will come to you. All the best.